हेलो एवरीवन वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले एक रिक्वेस्ट करोगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कमेंट जरूरी कीजिए कि आपको अटला वीडियो किस आजका यह जो वीडियो है वो जो आजका फिलाल ड्रक्स के से बहुत जादा चल रहा है आपको भी पताऊगा अरेस्ट हो चुका है तो मैं एक ऐसे ही चीज के बारे में बताने वाली हूं कि जो 80s के टाइम 90s और 80s के टाइम था उसमें ड्रक्स क्वीन के लागती थी दू साल तक कोई भी पकड़ने सका था ड्रक्स के मामले में हुआ क्या था उनका नम था बेबी पाटन कर तो पहले तो बेबी पाटन कर जो थी वो सिधार्टनगर के एक इलाके में जब जो एरिया है सिधार्टनगर का वहां पे रहती थी फिर उनकी शादी हो गई शादी के बा शादी नाम है उनकी णाम हूए शादी के सबस्स्सक्राइब कर्णा अने नहीं कि दो बburैंक्रा को कống सोर्सके दारा ऐस्थ भाएस द्विया अनुदन है हिंग कुछ भाव जोड़ी तो इस लिए ध्यश्ज झाल दुम जाता है तो यह जो बेबी पार्टन कर थी जब वह हस्बेंट से अपने अलग हुई तो वह सिधार्तनगर में ही खुपका घड़ लेके पहले उन्होंने अपना करियर सुड़ुक लेकिन एक उनका भाई थे उनके चार भाई है तो उनके चार भाईयों द्वारा एक जो मारिया नाम का गुंडा था तो कुछ तो उनके जगडा हुआ तो कुनदे क्उंडा था इसको मार दिया। मटर कर दिया उसका तो वह भाई तो गय जेल में एक और उनका भाई था, वह ड्रक्स लेता था। उसकी नेबर में एक आयूग या कुछ ऐसा नाम था उनका तो वह लड़का पकड़ा गया जो ड्रक्स अप्लाई करता था और वो आयोग से ही वरजुन को जो है ड्रक्स अप्लाई होता था तो उन्होंने क्या किया जब वो आयोग पकड़ा गया तब उन्होंने जानकारे निकाले कि ये ड्रक्स वगरा जो है वो कहा मिलते है कैसे मिलते है और उन्होंन सब इन्फोर्मेशन लेना शुरू किया तो वो भी यह लाइन में ड्रक्स बेचना शुरू कर दिये तो एक इंस्पेक्टर था उनका नाम था धर्मा सालो की उनके एरिया का जो पिलिस वालत है तो उनका और यह जो बेबी पाटन कर है उनके अभेद सम्मन थे तो वो इनको ब खबर कर देते था कि आसा होने मुथ तो वो कभी भी पकड़ी ने गई 30 साल तक उन्हों ने पुलिस ने उनके घर पर रेड किये और फिर 2000 यौ 210 त्छा अनुन ने क्या कि उन्हों ने ड्रक्स में इतना पैसा कमाया इतना पैसा कमाया उन्होंने जहाँ पर वह सिद्धात नगर पे रह रहे थे उनके एरिया में उन्होंने चोबिस घर लिये उन्हें में उन्होंने फ्लैट्स खरी दिये है हैदराबाद में फ्लैट्स खरी दिये और इवन लोनावला में फार्म हाउस खरी दे चार पांच तो सब को शक हुआ और वो क्या एक्सक्विज देती थी उ रियल इस्टेट उन्होंने थोड़े टाइम बाद रियालिस्टेट का चुरू कर लिया था . तो सब को क्या पताती थे कि मैं तो रियल इस्टेट का कर रही हूँ और वहीं से मुझे इतना सब पैसा आ रहा है तो अभी पूलिस को डाउट होता था पूलिस रेड करते थे लेकिन अभी उनको कुछ मिलता नहीं था तो 2015 में क्या हुआ ना कुछ उनका उनका सब अभी ये हो गया तो सोर्सेस ये बता रहे हैं कि 2015 में जब उनका ये हो गया भी उन्होंने सोच लिया कि हाँ चलो अभी ड्रक्स बंद कर देते हैं पेचना और तो फिर उन्होंने वो सालोके को बताया अगर तुम ये सब छोड़ोगी मुझे तो ये सब करना है जो पैसे आ रहे थे पैसे का लालच किसी को भी चड़ जाता है तो उन्होंने कहा कि नहीं भी मैं तुमको तो हेल्प करनी पड़ेगी वरना में तुमारी बद्नावी करना रहे हैं येंसा कुछ उनका जगड़ा ह हुआ ऐसा तो सोर्शस बता रहें लेकिन वो जो भी हो उन्होंने खुन्नस में ये जो सालोखे थे सालोखे के सतारा वाला जो घर था अगाओ का जो भी सतारा वाला घर था वहां पे 125 टर्न जो है वो ड्रक्स रखवा दिया और पुलिस का खबरी बनके पुलिस को बता दिय सालोखे का करता है और जो जन पुलिस करते थे उनके लॉकर में भी कुछ ड्रक्स रखवा दियो तो सालोखे के गर में सेौश Bardzo नश्मले वुद्धげुरी करते हैं तो पहले तो क्या हुआ उस अलखुट का जो बयान था उस पे यह जो है अपनी बेबी पाटरण को उनको अरेस्ट कर लिया अरेस्ट करने के लिए वारंट निकला तो यह चुपके बैठ गई चुपके बैठ गई तो बहुत दिनों तक वो लापता थी मार्च में उनको अरेस्ट वारंट निकला तो दो मैने तो वो लापता थी तो फिर बाद में कुछ उनको जब वो पनवे कुछ अरोंगा बाद से या कैसे मुंबई लोट रही थी तो पनवेल में उनको अरेस्ट कर लिया, किसी ने देख लिया और तुरंत क्राइम ब्रांज को रिपोर्ट कर लिया, रिपोर्ट करने के बाद उनको अरेस्ट कर लिया, अरेस्ट करने के बाद उनसे जांच करता हुई तो उनों ने कहा कि मैंने ड्रक्स नहीं रखवाया, और यह औरत इतनी दिमाग था जब वो ड्रक्स था वो टेस्टिंग के लिए भेजा उन्होंने जब एक-दो मेने के बाद इनको औरेस्ट करने के बाद ही रिपोर्ट आई तो वो जो रिपोर्ट आई उसमें क्या निकला कि यह अजीनो मोटो है यह ड्रक्स नहीं है तो फिर क्या किया पुलीस ने फिर हाइदराबाद गया जो था फॉरेंसिक वहां पे वेजा फिर वहां से रिपोर्ट आया कि यह अजीनो मोटो है उनको छोड़ना पड़ा लेकिन कलोखे के बायान पे कलोखे तो अरेस्ट होई गया क्योगि कलोखे ने सब कंफेंस कर लिया और उनके बायान पे ये मेडम को अरेस्ट हो गया अरेस्ट हो गया तो उनका बेल भी हो गया था शायद और उनका बेल कुछ जुलाए में या कुछ हो गया उनका बेल हो गया तो उन्होंने एक वीडियो में इंटर्व्यू दिया आई बेन में शायद उन्होंने इंटर्व कि यह अगर मैं ड्रक्स पेशती हूँ तो मैं तीस साल से पकड़ी क्यों नहीं गए जिसको सपोर्ट होता है कैसे पकड़ी जाते हैं और सेकंड तीम उन्होंने कहा यह सब जो है न ड्रक्स का मामला यह कलोखे के घरवालों ने किया है क्योंकि कलोखे और मेरे नजाय संबन थ और यह उन्होंने क्लियर ली उस वीडियो में बोला है ऐसा तो अब वो तो छूट गए पचारकालों के फस्त है क्योंकि शुरुआत इन्होंने की थी लेकिन यह तो उनकी किस्मत पता नहीं क्या है फस्त गए लेकिन चार्ज लग गया फोट में जो चार्ज लगना था लग अभी तो उनके दो भाई तो अभी भी शायद चूट गए अभी वो और यह भी चूट गी जल से अभी पता नहीं कहां है क्या कर रहे कुछ आईडिया नहीं किसी को लेकिन अगर आप वरली के सिधार्ट नगर के इरिया में जाओगे और पूछोगे कि यह क्या करते तो सब बोलेंगे रियल एस्टेस का करते या फिर अभी बोलें दो कि यह अच्छी का बिजनेस करते जो फिश होता नहीं फिश सप्लाइ करते और उनका हाथ इतना मतलब हम मैंने जितना के रिसर्च के आना उनके तो ऐसा उनका यह था ना कि चलते चलते वह कब कस्रमर के हाथ में जो क्या खुडिया उडिया नौल पैकेट कहते है वह थमादे पता नहीं चलेगा इतनी वह साफ थी यह सब काम बहुत लेकिन मानना पड़ेगा उस ओरत को आज तक पकड़े नहीं गई लेकिन नाम लेबल तो एक बार चिपा गया तो चिपा गया ट्रक्वी तो मुझे तो यह थोड़ा सा यह लगा कि यार मतलब जोल करते है कि तकतना उम्में पालतो दिमाग होता है कि किस तरीक से जोल कर रहे है लोग किसे में और मतलब ऐसे common man या queer एवन अमीरों में भी इतनी उमत नहीं होते है कि बिंदास जोल करें और आंके उनकों नकों नहीं करें जूट स चलो जाने दो लेकिन आपको टॉपिक कैसा लगा आप मुझे कमेंट में जरूर बताइए और सेकेंड थीम और आप कमेंट में बताइए कि मैं अगले किस टॉपिक पर वीडियो गुना हूँ वैसे तो अभी मैं नए ने टॉपिक लेके ही आने वाही हूँ लेकिन तब तक पर टॉपिकलिय दो सिर्प कैसा ने मोद एके लेकिन ने थीम ईया है